Hello everyone, welcome back to my channel Divinity Tarot 6 where truth always exposes darkness guys. तो कैसे हैं सब लोग? I hope everyone is fine and you are taking good care of your health. तो आज का जो टॉपिक है गाइस वो है कैंडल वैक्स रीडिंग और आज हम देखेंगे कि आपके person जो है आप जिनके लिए इस रीडिंग को देख रहे हैं ठीक है वो आपके पार्टनर वो आपके लिए क्या सोच रहे थे सुबह से ठीक है। So it will be a timeless prediction gender neutral reading male female सभी लोगों के लिए है तो आप इसको देख सकते हैं। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें INSTAGRAM में फॉलो करें। INSTAGRAM में मैं रील्स दे रही हूँ पोस्ट दे रही हूँ अपडेट प्लीज़ देखिए क्योंकि एक्स्ट्रा वीडियोस भी आपको वहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। ठीक है रिगार्डिंग एंजल नंबर्स मैं स्टोरी में भी पोस्ट कर रही हूँ यूट्यूब स्टोरीज में तो वहाँ पे भी आप देख सकते हैं क्योंकि मैं खुद एंजल नंबर्स जब देखती हूँ उसका मीनिंग डाल के मैं पोस्ट कर देती हूँ यूट्यूब स्टोरीज पर, ठीक है? तो आप उसको देखें ज़रूर। इवन INSTAGRAM में भी दिया हुआ है क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चंस आ रहे थे एंजल नंबर्स को लेके, तो जो मैं देख रही हूँ वही मैं पोस्ट कर रही हूँ, ठीक है? सो डेफिनेटली जब आप इस रीडिंग को देखने के बाद क्लेम करना है आपको और लिखना है universe do the best in everyone's life, please unite the soul okay with their soulmate. तो आपके जीवन में भी सेम रिटर्न होगा, ठीक है, क्योंकि हम लोगों के लिए अच्छा सोचते हैं, हमारे साथ अच्छा ही होता है। Love is like just like a candy floss, it's light and sweet. Candy floss आपको पता होगा, कॉटन कैंडी जो मेले में मिलता है ना, मुंह में जाते ही वो गुल मिल जाता है, थोड़ा स्वीट होता है खाने में, बहुत अच्छा लगता है। तो वो जो लव है वो बिल्कुल पिघल जाने चाहिए और बहुत मीठा होना चाहिए। तो प्यार का जो एक्चुअल लैंग्वेज है वो मीठा है और वेरी लाइट होने चाहिए, ठीक है। तो चलो हल्का होने चाहिए ना लव, टेंशन नहीं देने वाला लव होना चाहिए। प्लीज़ लास्ट तक देखना क्योंकि ओरेकल कार्ड से भी हम देखेंगे एज यूजुअल, हर रोज़ जो हम करते हैं। कभी-कभी हम क्यूब्स का भी यूज़ करते हैं, तो देख लेते हैं। So universe spirit guides and angels please guide me in the right direction कि मेरे जो व्यूअर्स हैं उनके पार्टनर्स उनके लिए क्या फील कर रहे थे सुबह से। और guys this is a timeless reading, ठीक है। अभी आप अपने पार्टनर के ऊपर फोकस कीजिएगा, उनका नाम लेते रहिए। So universe spirit guides and angels please guide me in the right direction. आपके person जो मुझे यहाँ पे दिख रहा है ना, सुबह से ऐसा सोच रहे थे, काफ़ी ज़्यादा वो रेस्टलेस फील कर रहे थे। रेस्टलेस मतलब क्या है, जैसा होता है ना कुछ काम अधूरा रह जाता है और हम ना उसको कंप्लीट जब तक नहीं करते हैं ना तो हमारे मन में ऐसा चलते रहता है ये कब कंप्लीट होगा, इस तरह से।
I am sorry for this okay तो कहीं ना कहीं पे मुझे इस तरह से भी महसूस हो रहा है, ये इंसान जो है ना यस uh, आपके person के इनिशियल में एम हो सकता है, ठीक है? एम हो सकता है या एन हो सकता है या वी हो सकता है। आपके person सेजिटेरियस धनु राशि हो सकते हैं। ये इंसान जो है सुबह से ये सोच रहे थे कि इनका जो एंग्शियसनेस है मतलब बहुत ज़्यादा ये चिंतित थे कुछ इश्यूज़ को लेके, ठीक है, हो सकता है इनके करियर को लेके हो या इनका फैमिली में कुछ प्रॉब्लम्स चल रहा है तो वो उसमें इतना ज़्यादा बिज़ी थे। उसके साथ साथ ये सोच रहे थे कि काश आप होते तो आपके साथ शेयर कर पाते। हो सकता है कि ये इंसान इस तरह से इंट्रोवर्ट भी है, अगर आप उनके साथ कांटेक्ट में भी हो शायद ये शेयर नहीं करते, ठीक है, इस तरह के इंसान है ये। यहाँ पे मुझे इस तरह से महसूस हो रहा है ना, कहीं ना कहीं पे देखो ये इंसान कोई जगह पे बैठ के सोच रहा है कि आगे क्या करना है इस रिलेशनशिप को लेके। कहीं ना कहीं पे मुझे इस तरह से दिख रहा है आपके person जो है इस रिश्ते में फोकस करना चाहते हैं, ठीक है। इस रिश्ते में जो उन्होंने इतना दिन से, ठीक है, इग्नोर किया है या अनदेखा कर दिया है या अनसुना कर दिया है, उनको इस तरह से लगा कि ज़िंदगी ऐसे नहीं चल सकता, ठीक है। लोगों का लाइफ वो देखते हैं, अपने फ्रेंड्स का लाइफ जो है सेटल्ड है, इवन उनके कज़न्स का लाइफ भी सेटल्ड है, ठीक है। हो सकता है कुछ person आपके person जो है भले ही यंग हो, लेकिन हो सकता है यंग दिखने में हो, लेकिन हो सकता है कि उनके एज हो चुका है, ठीक है। आपके person किसी दुविधा में है कि वो क्या करेंगे इनको पता नहीं, बट ये आपके साथ फॉरवर्ड जो प्लान है ना, ये देखते हैं। इनको आप लगता है कि ठीक है मैं अपने करियर में थोड़ा सा मैं सेटल हो जाऊँ, ऐसे ही सोच रहे थे। और फिर मैं आपके साथ, मतलब ये आपके साथ कुछ हद तक बात करे, इसको सही करे। बेसिकली इनके मोटिव जो मुझे यहाँ पे फील हो रहा है कि इस रिश्ते का बैलेंस जो नहीं था, बैलेंस नहीं था मतलब क्या है, आपने अपने तरफ से हंड्रेड परसेंट दिया, लेकिन अगर कोई नहीं देना चाहता है या वो मतलब इच्छा नहीं रखते, फॉर एग्जांपल अगर दो इंसान को एक प्रोजेक्ट दिया गया है हैंडल करने के लिए या कुछ लिखने के लिए दिया गया है और बोला गया है कि दोनों आइडियाज़ मिला के आप कुछ बनाओ, क्रिएटिव बनाओ, तो एक बंदा ने बोल दिया कि ठीक है मैं बना देता हूँ, और दूसरे ने ऐसा कहा कि नहीं मैं I am not interested, लेकिन वो प्रोजेक्ट या वो असाइनमेंट दोनों के लिए ही था, वरना ये कंप्लीट नहीं होता। तो आपके ज़िंदगी में कंप्लीशन इसलिए नहीं है क्योंकि ये इंसान नहीं है ना, इस इंसान की ज़िंदगी कंप्लीट है आपके बिना, ठीक है।
मुझे इस तरह से, इस तरह से दिख रहा है ना, कहीं ना कहीं पे ये इंसान जो है, ठीक है, वो I do feel like that कि यस करंटली ये ना किसी के बहकावे में ज़्यादा से ज़्यादा आ रहे हैं, उनको गाइडेंस देने के वजह से, ठीक है, गाइडेंस तो मिल रहा है इनको, लेकिन इनका दिमाग कुछ उल्टा ही चल रहा है, मतलब समझ कुछ और रहे हैं ये इंसान, ठीक है। क्योंकि ये इंसान कभी भी कोई भी बात को, अगर आपने नोटिस किया होगा, कभी भी कोई बात को स्ट्रेट फॉरवर्डली नहीं लेते हैं, ठीक है, मतलब उनमें वो जलेबी वाला जो ट्विस्ट होता है वो समझ लेते हैं। अगर आप सिंपल भाषा में भी इनको बताओ ना तो वो सोचते हैं अरे अच्छा इसके पीछे कुछ ज़रूर रीज़न होगा। तो इस तरह से इंसान का जो सोच है मुझे यहाँ पे दिखा। दूसरे तरफ से मुझे यहाँ पे ये भी महसूस हो रहा है, yes I always find two two thoughts going on in their mind, ठीक है। यहाँ पे मुझे इस तरह से एक बिल्ली नज़र में आ रही है, ठीक है। ये इंसान बहुत ज़्यादा अलर्ट है, कॉशियस है बहुत ज़्यादा। ये इंसान स्टेप भी लेंगे ना तो सोच समझ के ये स्टेप लेंगे। जिस तरह से आपने देखा होगा एक बिल्ली को धीरे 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 जाता है वो, ठीक है। और ज़्यादा मतलब जैसे एक डॉग है ना, बहुत ज़्यादा भौंक देता है, वो वो नहीं करता, बहुत स्लोली साइलेंटली ये इंसान इस तरह से है, ठीक है। क्या कर सकते हैं हम, ठीक है। दूसरा चीज़ है जो मुझे यहाँ पे दिख रहा है, एक वुमेन है उनके लाइफ में, अगर आप मेल के लिए देख रहे हो, ये वुमेन उनके मॉम हो सकता है, सिस्टर भी हो सकता है, कोई और भी हो सकता है, जिनके साथ इनका रिलेशनशिप, अगर थर्ड पार्टी है, ऐसा रिलेशनशिप है ना सोसाइटी के सामने वो बोल पाते हैं, ना ये लोगों के सामने ये लेके जा पाते हैं, ना आपको ये शेयर कर पाते हैं कि इस इस तरह से है। वो तो शेयर नहीं करेंगे क्योंकि डेफिनेटली आप गुस्सा करोगे या ऐसा कुछ और, मतलब एक औरत है इनके लाइफ में जो सही में इनको ट्रैप करके रखा हुआ है, और मे बी ये एक विडो हो सकती है, या हो सकता है कि इनका ऑलरेडी सेपरेशन हुआ हो, या इनके हस्बैंड कोई और जगह पे रहते हैं, लेकिन आपके पार्टनर के साथ इनका एक रिश्ता जो है वो इलीगल है, मतलब इलीगल मतलब नाजायज़ है यहाँ पे मुझे लगा यहाँ पे, that depends on the situation. But ये जो रिश्ता है ना, ये कभी नहीं खिलेगा उनके साथ। अगर आपको इनसिक्योरिटी है, ठीक है, कि ये रिश्ता खिलेगा या इनके साथ ये अफेयर पूरी तरह से संबंध बना लेंगे या कहीं ना कहीं पे इनके साथ ही ये कंटिन्यू करेंगे, बट बिल्कुल ऐसा नहीं है। ये ऐसा रिश्ता है जो समाज के सामने अप्रूवल नहीं मिलेगा इनको कभी भी, क्योंकि ये ऑलरेडी हो सकता है शादीशुदा है या ऑलरेडी ये आपके person से शादी नहीं करना चाहते, ठीक है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ जिस्मानी ताल्लुकात रखना चाहते हैं और पैसा लेना चाहते हैं और कुछ नहीं। सिर्फ उस तरह का रिलेशनशिप ही मुझे यहाँ पे दिख रहा है। और ये आपके person को काफ़ी ज़्यादा स्टॉक करते हैं कि आपके person कहाँ जा रहे हैं, क्या कर रहे हैं, आप देखोगे कि जब ये उनसे फ़ोन में, चैट में बात करते हैं, शायद आपके साथ स्टॉप कर देते हैं, उसके बाद कुछ देर के बाद फिर से ये बात करते हैं। यस, this person, ये जो इंसान है ना, ये जो औरत है, ये आपके person को अपने पैर के नीचे दबा के रखे है। मैं आपको बता रही हूँ, this is not a healthy connection, ये काफ़ी ज़्यादा पॉइजनस कनेक्शन है। यहाँ पे वर्गो हो सकता है, कन्या राशि हो सकता है। यहाँ पे देखो ये जो फेस आ रहा है, this, this is like a, you can say that a cartoon face which is coming. कहीं ना कहीं पे इनके आप जिस तरह से ना बहुत ज़्यादा लवेबल, जिस तरह से आ, बच्चे जो है, ठीक है, इनको ऐसी कैरेक्टर्स पसंद है जो बहुत ज़्यादा स्वीट हो, सोबर हो रिलेशनशिप में। आप भी वैसे बच्चे की तरह हो, लेकिन इनका जो रूप आपने देखा, जो अपने एक्सपेक्टेशन से बाहर, पहले पहले ये इंसान आपके साथ आप जैसा हो उस तरह से पेश आए, उसके बाद इनका जो बिहेवियर, इनका एटीट्यूड, इनका जो वर्ताव, इनका जो ऐसा है वो चेंज होता गया, ये रिश्ता जो है वो बदल गया, ठीक है, इसके मायने ही बदल गए, मीनिंगलेस हो गया ये रिश्ता एक समय पर। यहाँ पे इस तरह से मुझे यहाँ पे दिख रहा है ना। अच्छा, आपके person, ठीक है, अगर ये फीमेल है तो इनको बिंदी बहुत ज़्यादा पसंद है, ये बिंदी बहुत ज़्यादा पहनते हैं, बड़ी बड़ी बिंदी या छोटी जो भी है, इनको बिंदी पहनना पसंद है अगर आपके person फीमेल है तो, ठीक है। सी लेटर यहाँ पे आया, ई लेटर यहाँ पे आ रहा है, ओ है, हम्म, ओके, बाकी सारे साइंस के लिए है, फिर भी मैं बता रही हूँ। यहाँ पे इंसान जो है मैं देख रही हूँ ना, ये तो रिलेशनशिप एक टॉक्सिक है, बाकी ये इंसान जो है अपने ज़िंदगी में बिल्कुल अकेले है, उनको कोई सहारा देने वाला नहीं है। देखो, जब आप कोई ऐसा काम करते हो जो नाजायज़ है, जो ऐसा नहीं करना चाहिए, तो डेफिनेटली उसका जो इफेक्ट होगा ना, जैसे मैंने आपको बताया था कि न्यूटन्स लॉ में every action has an opposite and equal reaction. तो ये सुबह से ऐसा सोच रहे थे इस इंसान से, जो चाहे वो मेल हो या फीमेल हो, कैसे छुटकारा मिले भाई, मिले तो मिले, कैसे मिले उनसे छुटकारा, ठीक है। एट ऑफ स्वर्ड्स जैसा उनका हालत है। करना चाहते हैं आपके साथ फ्रेंडशिप, यूनियन में आना चाहते हैं, सब कुछ कन्फेस करना चाहते हैं, जो भी उन्होंने आपके साथ किया उसके लिए वो सॉरी बोलना चाहते हैं। यस, वो आपको ना दूर से आशीर्वाद दे रहे हैं, मुझे ऐसा लग रहा है कि आप खुश रहो अपनी ज़िंदगी में। उनको लगता है आप बेटर डिजर्व करते हो, ऐसा उनको लगता है, सुबह से उनको ऐसा लग भी रहा था कि आपके जैसा इंसान और भी बहुत बढ़िया इंसान के लायक है, शायद वही आपको इतना बड़ा धोखा दे के सही नहीं किए या बहुत कुछ छुपा के सही नहीं किए, तो आप बेटर डिज़र्व करते हो। इवन आपको कभी कभी कहा भी था इन्होंने कि आप रिलेशनशिप से अगर मूव ऑन करना चाहते हो आप कर सकते हो। देखो ये इंसान जो है आपके सामने गिड़गिड़ाना चाहते हैं, बट उनको वो मौका नहीं मिल रहा है या वो नहीं कर रहे हैं इस वक्त, इसलिए वो रेस्टलेस हो रहे थे। फैमिली में भी प्रॉब्लम, जॉब में भी प्रॉब्लम और यहाँ यहाँ पे भी प्रॉब्लम। ये रिलेशनशिप जो मुझे यहाँ पे दिख रहा है ना, ये पेशेंस के साथ डील करना पड़ेगा दोनों को। अगर आप इनके फाइनल डिसीजन बोलो या नेक्स्ट स्टेप बोलो, ये डेफिनेटली आपके साथ चाहेंगे, ठीक है, इनिशिएटिव लेके ये आगे, बट उसके लिए आपको थोड़ा सा वेट करना बनता है, ठीक है। Maybe within five days, five weeks या फाइव मंथ्स ये लगे कांटेक्ट करने के लिए, ठीक है। आपके person कैंसर पाइसेस स्कॉर्पियो भी हो सकता है। आपके person के नाक बहुत ज़्यादा पॉइंटेड होंगे और अगर ये फीमेल है, ठीक है, इनके बाल हमेशा ये देखोगे कि पॉनी टेल बाँध के ही रखते हैं, ठीक है, या मतलब जब भी इनको ज़रूरत होता है तो पॉनी टेल बाँध देते हैं। अगर ये फीमेल के लिए देख रहे हो, अगर मेल के लिए देख रहे हो तो ये इंसान जो है, अच्छा कोई यहाँ पे आपने, आप दोनों ने क्या एक साथ कभी भी हॉर्स राइडिंग किया है या एलिफेंट राइडिंग किया है? क्योंकि मुझे यहाँ पे दिख रहा है, यहाँ पे दिख रहा है कि कहीं ना कहीं पे राइडिंग दिख रहा है, अदर हॉर्स या एलिफेंट सफारीज या कहीं ना कहीं पे बाइक्स के ऊपर चलना या लॉन्ग ड्राइव में जाना बहुत ज़्यादा मुझे यहाँ पे दिख रहा है। या प्लानिंग आप लोगों ने किया था लेकिन शायद सक्सेसफुल नहीं हुआ है कुछ लोगों के लिए। अगर आप ऑलरेडी मैरिड है, हो सकता है हनीमून में आपने किया होगा। टॉरस वर्गो कैप्रिकॉन भी यहाँ पे दिख रहा है मुझे। इंसान के बियर्ड भी हो सकते हैं। I do find taurus भी हो सकते हैं, वृषभ राशि। ये देखो आपके साथ पूरी तरह से यूनियन में आना चाहते हैं। Can you see this? देखो this person wants union with this, ठीक है, बट उनको लगता है कि आप और इनको मौका नहीं दोगे क्योंकि आप अलर्ट हो चुके हो, आप इनको पूरी तरह से समझ गए हो, आप इनके ऊपर और भरोसा नहीं करते, ठीक है। अभी हम देख लेते हैं ओरेकल कार्ड से।
सो देख लेते हैं what's from the oracle card, what's coming for you as a guidance. देख लेते हैं क्योंकि ये इम्पोर्टेंट है गाइस। ओके, सरेंडर, देखो at times we must surrender the old before something new can enter our life. कुछ लोग कमेंट सेक्शन पे लिखते ही है मैम हमें नहीं रहना है रिलेशनशिप में, हमें, हमको पता नहीं चल रहा है कि क्या करना है। मैं हमेशा ही गाइडेंस देती रहती हूँ। देखो अगर ये बहुत ज़्यादा अब्यूजिव रिलेशनशिप है या था, ठीक है, अगर आपको इस तरह से लगता है, चेक योर इंट्यूशन, आपको लगता है नहीं ये आ, हम इनके साथ एडजस्ट नहीं कर सकते, then you take your own decision. अगर आपको लगता है कि नहीं ये टेम्प्रेरी फेज है, ये चला जाएगा, सब कुछ सही हो जाएगा एक दिन, तो प्लीज़ आप इस रिलेशनशिप में क्विट ना करें, बट सरेंडर ज़रूर करें, यूनिवर्स को सरेंडर करें और उनको बोले जो आपके मर्जी होगा वही होगा। यहाँ पे देखो रोमांस, क्यूपिड्स एरो स्ट्राइक्स, ये इंसान जो है आपके साथ एक रोमांटिक कनेक्शन में आना चाहते हैं। Of course love, sex, relationship, time, you are trying too hard, give it time. देखो आप बहुत ज़्यादा कोशिश अगर आप इस वक्त कर रहे हो उनको कन्विंस करने के लिए, कुछ लोग फेलियर हो सकते हो क्योंकि इनकी स्थिति जो है मुझे नहीं अच्छा नहीं दिख रहा है, मेंटली और इमोशनली अपने लाइफ में बैलेंस नहीं कर पा रहे हैं, तो सही समय ये नहीं है। ओके, सुबह से इसलिए मैं बोल रही थी ये डिस्टर्ब फील कर रहे थे, ठीक है। और लव क्या चीज़ होता है कि आपको तो it's like a candy floss, light होने चाहिए ना, हैवी नहीं होना चाहिए। Wait, don't rush into it, allow nature to take its course. Please आप यूनिवर्स को या नेचर को अपना काम करने दीजिए, यही आपके लिए एडवाइस है। तो यहीं पे मैं एंड कर रही हूँ रीडिंग को। I hope you like it and please do share, subscribe and do comment in the comment section. Till then, take care of yourself and keep watching Divinity Tarot 6, where truth always exposes darkness and will expose darkness. Thank you guys and love you a lot.